जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z army group C recruitment 2022। दोस्तों आर्मी की आपके कमांड काफ़ी सारे सेंटर में भर्ती आपकी निकाली गई है। दोस्तों इसकी आपकी पूरी नई टोटली नई Vacancy है और ये आपकी भर्ती पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन और आपका ये जो भर्ती है वो बिल्कुल offline Form आपका यहाँ पे रहने वाला है। अगर आप 10वीं 12वीं पास कैंडिडेट हैं तो आपके आवेदन दोस्तों कल से स्टार्ट हो रहे हैं और भर्ती आपकी कौन-कौन सी निकाली गई हैं उसी के बारे में कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों कोई भी भर्ती होती है सबसे पहले आपको अपडेट कर दी जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख लीजिएगा और आपको एक ट्रस्ट के साथ सभी भर्तियों को बिल्कुल रियल और ऑथेंटिक प्रूफ के साथ सभी भर्ती आपको बताई जाएगी। दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको भर्तियों के offline Form, Notification और आपके ऑफलाइन रिजल्ट या फिर कोई भी भर्ती होती है लास्ट डेट और सारी जानकारी आपको यहां पे मिल जाती है। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक आप सभी के लिए प्रोवाइड करवा दिया है, तो आप यहां पे आकर सभी जुड़ जाइएगा। दोस्तों सिंपली आपके लिए यहाँ पे डाउट ग्रुप भी बना हुआ है, तो आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपके कोई भी डाउट है तो आपके लिए डिस्कस ग्रुप है, आप जो डिस्कस कर सकते हैं। और आप सभी के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे आपके लिए पूरी अपडेट लगातार करता रहता हूँ, तो आप ज़रूर जुड़ जाइएगा। दोस्तों ये आपको मैंने भर्ती की कल अपडेट कर दी थी कि आपको जो है ये बता देता हूँ, ये आज के जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये आ चुकी है और आपके मेरे पास जो है एक दिन पहले पहुंच जाता है। Government of India ministry defence Bengal engineering group C centre Roorkee, यानी इसके आवेदन दोस्तों आपके 12 मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं और ये भर्ती आपकी आर्मी का recruitment आपका यहाँ पे रहने वाला है। और टोटल आपको बावन पदों पे भर्ती देखने को मिली थी, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन 10वीं और 12वीं पास कैंडिडेट केवल आप जो अप्लाई कर सकते हैं। तो यही आपके लिए Notification है वो कंप्लीट जारी कर दिया है। और इसी के आपका जो यहाँ पे जो सिलेबस के रिगार्डिंग काफ़ी सारे कैंडिडेट की क्वेरीज आ रही थी, तो इसमें आपका सिलेबस भी दे दिया है। ये सिलेबस आपका यहाँ पे रहने वाला है, आपके दोस्तों देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको Notification और ये आपका एप्लीकेशन Form रहने वाला है। देख सकते हैं एप्लीकेशन Form मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप सभी को टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन Form आपका इस तरह से एप्लीकेशन Form आपका रहने वाला है। तो दोस्तों बस इतना ही आपका एप्लीकेशन Form है और आपको इसको मैं बिल्कुल जो आपका देखिए एडिट करके थोड़ा सा क्लियर आपको जो है, ऐसे तो एप्लीकेशन Form मत भर देना, अगर मैं प्रोवाइड करवा दूं भी तो आपको ये वाला एप्लीकेशन Form नहीं भरना है। हम थोड़ा सा एडिट करेंगे, पूरी तरह से आपके लिए काम करेंगे, तो आपको वो एप्लीकेशन Form भरना है। तो ये दोस्तों आपके लिए थी एक नई अपडेट। अब हम चलते हैं एक नई Vacancy के बारे में। तो जो है लगातार यहाँ पे एक नई Vacancy आपकी निकाली जा रही है, direct recruitment of civilian group C Gorkha rifles regimental centre Lucknow के द्वारा ये recruitment आपका निकाला गया है। और इसमें आपके दोस्तों टोटल दो post इनवाइट की गई हैं, जिसमें आपके स्टेनोग्राफर की एक तो post है ग्रेड सेकंड और यूआर में एक post है, बार्बर की एक post इनवाइट की गई है। 18 से 25 साल और 18 से 25 साल आपकी एज लिमिट, एससी एसटी को आपको 5 साल, ओबीसी को आपका 3 साल का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। अगर आप 12वीं पास हैं तो स्टेनोग्राफर वाला भरिए, अगर आप दोस्तों 10वीं पास हैं तो आप यहाँ पे भरेंगे कौन सा, बार्बर वाला। तो दोस्तों ये आपका डिटेल Notification भी हमारे पास आ चुका है और ये इसका एप्लीकेशन Form रहने वाला है। तो इसका एप्लीकेशन Form भी आपको बहुत ही जल्द आपको हमारे टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। सो गाइज ये थी आपकी एक नई recruitment. उसके बाद हम नेक्स्ट recruitment की ओर चलते हैं। आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। हालांकि मैं कभी बोलता नहीं हूं कि आप लाइक कीजिए, बट दोस्तों फिर भी उसके बाद ये recruitment निकाला जा रहा है Army Postal Service Wing Brigade of Guards Regimental Centre Kamptee. तो यहाँ से एक recruitment और निकल के आ रहा है, जिसमें आपकी एक post है Washerman की, Gardener की एक post है और इसमें आपके यूआर और ओबीसी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आप ओबीसी हो, एसटी हो, आप जो इसमें यूआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको वही चीज़ है कि यूआर के जो रूल होते हैं वही आपको फॉलो करने होंगे। इसके अंदर आपसे दोस्तों मांगा गया है कि आप Washerman के लिए अप्लाई करते हैं तो आप 10वीं पास, साथ में आपका वास मिलिट्री जो है आपका सर्टिफिकेट भी मांगा गया है। लेकिन Gardener में केवल आप 10वीं पास कैंडिडेट है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। 18 से 25 आपकी एज लिमिट यहाँ पे रहेगी और आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। और Vacancy का आपका लोकेशन ये आपका रहने वाला है और ये आपका एड्रेस है जो कि आपका दिया गया है और ये आपका ग्रुप सी का post आप सभी के लिए इनवाइट किया गया है।
हालांकि दोस्तों इसका पूरा डिटेल आपको मैं इसका जो एप्लीकेशन Form है ये भी मैं आपको सेंड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। आप देख सकते हैं ये आपका एड्रेस रहने वाला है और इसकी कंप्लीट डिटेल आपको Notification भी आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये आपकी एक नई भर्ती के Notification रिटर्न और इसमें आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वही होगा। सबसे पहले रिटन एग्ज़ाम होगा, स्किल टेस्ट होगा, स्किल के बाद आपका दोस्तों जो फाइनल मेरिट लिस्ट, मेडिकल वगैरह वगैरह सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे होने वाली है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं दोस्तों recruitment के बारे में। दोस्तों नेक्स्ट जो recruitment आपकी निकाली जा रही है ये है आपकी हेडक्वार्टर कोस्ट गार्ड की recruitment है। एक सेकेंड। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ये recruitment आपकी निकाली जा रही है headquarter coast guard airport Andaman Nicobar Port Blair के द्वारा recruitment का Notification जारी किया गया है, जिसमें आपके लगभग चौदह post शायद हैं जो कि आपके लिए इनवाइट की गई हैं। तो आप ऑल इंडिया के कैंडिडेट, आपने देखा भी था दोस्तों, मैंने आपको दिखाया भी था कि कोस्ट गार्ड के भी एडमिट कार्ड काफ़ी सारे कैंडिडेट बोलते नहीं आते हैं, लेकिन दोस्तों इस साल तो बिल्कुल धमाधम सभी कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आ रहे हैं। तो ये थी दोस्तों आपकी भर्तियों की पूरी जानकारी जो कि मैंने कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो ये आपके लिए दोस्तों भर्ती रही है। अब एयरफोर्स का आपका जो भर्ती था इस Notification में आपका नहीं आया है, तो आप जो वेट कीजिएगा, यानी आपके 12 मार्च वाले में आपका Notification नहीं आया है, तो नेक्स्ट में आपका Notification शायद देखने को मिले। तो दोस्तों ये आपके लिए थी अपडेट। सो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको भर्तियों के बारे में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी तो दोस्तों मिलते हैं एक वीडियो के साथ नए में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।